सुभा सवेरे उठते ही हमारे मन में सबसे पहला खयाल यही आता है कि ना जाने हमारा आज का ये दिन कैसा रहने वाला है तो आईए बात करते हैं मिथुन राशी के जातकों के बारे में और जान लेते हैं कि उनके लिए आज का ये दिन कैसा रहेगा साथी साथ हम चर्चा करेंगे कुछ उन उपाई के बारे में भी जो करना आपके लिए काफी लापदायक रहेगा अगर हम बात करें सबसे पहले आपके करियर के बारे में मिथुन राशी वालो तो देखें आज आपका काम में मन नहीं लगने वाला है आपको अपने क्रोध पर काबू करना है क्योंकि हो सकता है आज कारे शेतर में आपकी किसी से लड़ाई हो जाए आपको अपने वानी पर नियंतरन रखना है क्रोध पर काबू रखना है साथी साथ अगर हम बात करें आपके स्वास्त की तो देखें आज आपको चोट लग सकती है या कोई एक्सिडेंट का सामना करना पड़ सकता है आज आप गाड़ी बिल्कुल ध्यान से चलाएं घर से जादा बाहर आज आप ना निकलें अगर हम बात करें कि मिथुन राशी वालों का आज धन से संबंदित दिन कैसा रहेगा तो देखें आज आप किसी पुराने दोस्त के साथ मिलकर नए बिजनस को शुरू कर सकते हैं या नए बिजनस को करने की योजना बना सकते हैं अगर हम बात करें आपके लव लाइफ के बारे में, तो आज आपका लव लाइफ काफी अच्छा रहेगा, आप अपने पार्टनर के साथ काफी खुश रहेंगे, और काफी अच्छा टाइम व्यतीत करेंगे. अगर परिवार की बात करें तो संतान से जुड़ी कुछ खुश खबरी आपको मिल सकती है साथी साथ समय हो चुका है आज के उपाय का तो देखें मिथुन राशी वालो आपको क्या करना है कि मिठाई या खीर का भोग लगाना है आपको मा लक्षमी को मा लक्षमी को अगर आप मिठाई या खीर का भोग लगाएंगे आपके लिए काफी अच्छा रहेगा मा लक्षमी आपसे प्रसन्य होंगी और आपकी सारी मनोकामनाओं को पूरा करेंगी साथी साथ अगर हम बात करें आज के लकी नंबर और लकी कलर की तो आपके लिए आज का लकी नंबर रहेगा नंबर 8 और लकी कलर रहेगा यलो तो आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए कमेंट बॉक्स में जैम आता दी लिखना ना भूले साथी साथ देखे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए उससे क्या होगा कि हमारे चानल से रिलेटेट सभी अपडेट्स आप तक टाइम टू टाइम पहुचते रहेंगे तो आज के वीडियो में बस इतना ही तब तक खुश रहिए सुरक्षित रहिए और मुझे दीजिए इजाज़त